हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। This is Kaushal and welcome to English Point. आज की छोटी सी क्लास में मैं आपको बताने वाला हूं एक फ्रेज, उसका प्रयोग और किस तरह से आप सेंटेंस में इस फ्रेज का प्रयोग करेंगे। तो आज का जो फ्रेज मैंने लिया हुआ है ये है आपका in a while. ध्यान रहे यहां पर in a while को आप पूरा प्रयोग करेंगे। कहने का मतलब है कि आर्टिकल ए है तो आप यहां पर कोई दूसरा आर्टिकल प्रयोग नहीं करेंगे। फिर इन प्रपोजिशन लगा हुआ है इसमें, तो आपको यहां पर किसी अन्य प्रपोजिशन का भी प्रयोग नहीं करना है। तो in a while यही एक फ्रेज है जिसको आप यहां पर कैसे प्रयोग करेंगे वो देखें। हिंदी मीनिंग की बात करें तो इसका मतलब होता है थोड़ी देर में। In a while मीन्स थोड़ी देर में, थोड़े समय बाद। मोस्टली in a while जो है वो फ्यूचर को रिप्रेजेंट करता है कि कोई कार्य भविष्य में होने वाला है या होगा, तो वहां पर इस फ्रेज को आपको लगाना है। मोस्टली प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहले यहां पर हम लोग देखेंगे, वो आपका पहला सेंटेंस है कि हम थोड़ी देर में मिलेंगे। हम थोड़ी देर में मिलेंगे। यहां पर देखेंगे तो आपको सेंटेंस समझ में आएगा कि ये सेंटेंस आपको फ्यूचर में बनाना है। पहली बात तो अब कौन सा फ्यूचर बनाना है, तो ये सेंटेंस बनेगा आपका future indefinite tense. Future indefinite tense की हम हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो क्या होती है, विल और शैल। ठीक है, विल और शैल होती है। मेन वर्ब या इस टेंस में कौन सी आती है, तो यहां पर बेस वर्ब आती है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इन्फिनेटिव फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या लिखेंगे आप, वी। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या यूज होगी, शैल। वी शैल मिलने के लिए हम क्या लिखेंगे, वी शैल मीट। कितनी देर में, थोड़ी देर में। तो थोड़ी देर में ये जो फ्रेज है इसका एक कंप्लीट आप जो लिखेंगे वर्ड ऑफ फ्रेजेस, तो वो होगा आपका in a while, यानी कि हम थोड़ी देर में मिलेंगे। दूसरा सेंटेंस लेते हैं, मैं थोड़ी देर में वापस आऊंगा। मैं थोड़ी देर में वापस आऊंगा। तो इसको आपको कैसे बनाना है, यहां पर सब्जेक्ट क्या है आपका, आई, तो हमने आई लगाया। नॉर्मली आई के साथ हम कौन सी हेल्पिंग वर्ब प्रयोग करते हैं, तो आप शैल का प्रयोग करोगे। लेकिन जब भी हम किसी से प्रॉमिस करते हैं, क्या करते हैं, प्रॉमिस, तो फ्यूचर टेंस में जो शैल और विल का जो प्रयोग है वो एक्सचेंज हो जाता है। तो यहां पर आई के साथ हम शैल के स्थान पर विल हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे कि I will, I will be back, मैं वापस आऊंगा। कितनी देर में, थोड़ी देर में। क्या लिखेंगे, in a while, I will be back in a while.
तीसरा सेंटेंस है, वह थोड़ी देर में यहाँ आएगा। वह थोड़ी देर में यहाँ आएगा। वह के लिए क्या हो जाएगा? ही तो he will be come कहाँ आएगा? यहाँ पर। He will be come here कितनी देर में? थोड़ी देर में। In a while अब आप एक चीज़ यहाँ पर देख रहे होंगे कि जो in a while phrase हम यूज़ कर रहे हैं, वो कहाँ पर यूज़ हो रहा है? सेंटेंस के अंत में। तो आपको यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि आपको ये सेंटेंस के एंड में ही लगाना है। नेक्स्ट है, वह थोड़ी देर सॉरी थोड़ी देर में सब ठीक हो जाएगा। थोड़ी देर में सब ठीक हो जाएगा। सबके लिए क्या लिखेंगे? एवरीथिंग एवरीथिंग आगे थोड़ी देर में लगाया तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको पहले लिख दें, इसको लास्ट में लिखेंगे। Everything will be fine everything will be fine यानी सब कुछ ठीक हो जाएगा कितनी देर में? In a while in a while okay उसको थोड़ी देर में समझ आ जाएगी। उसको थोड़ी देर में समझ आ जाएगी। उसको के लिए क्या हो जाएगा यहाँ पर? प्रोनाउन ही he will समझ आना, समझ आने के लिए क्या लिखेंगे? अंडरस्टैंड he will understand क्या? थोड़ी देर में, यानी कि in a while तो बहुत ही सिंपल है। किसी भी फ्रेज किसी भी चीज़ की आप यदि दस पाँच सेंटेंस की भी प्रैक्टिस कर लेते हो ना तो डेफिनेटली आपको सारी चीज़ें फिर क्लियर हो जाती हैं। नेक्स्ट है, थोड़ी देर में वह सो जाएगा। तो वह के लिए क्या लिखेंगे? He he will fall asleep he will fall asleep sorry एक हट्टा वर्ड है, एक मिनट। फॉल अस्लीप कितनी देर में? थोड़ी देर में। In a while okay next देखेंगे और नेक्स्ट है यहाँ पर सेंटेंस कृपया थोड़ी देर में वापस आने की कोशिश करें। तो ये सेंटेंस क्या है आपका? ये लिखा हुआ है इंपेरेटिव सेंटेंस उसमें भी रिक्वेस्ट है। तो हम लिखेंगे पहले प्लीज़ अब इंपेरेटिव में क्या करना है? आपको वर्ब पहले कोशिश करना। Please try try to come वापस आने के लिए back please try to come back कितनी देर में? थोड़ी देर में। तो यहाँ पर क्या होगा आपका? In a while, please try to come back in a while. यहां थोड़े समय के लिए बैठो, ये सेंटेंस भी आपका इंपरेटिव लिखा है। तो यहां पर देखेंगे बैठने के लिए क्या करेंगे हम, यहां पर लिखेंगे सिट। ठीक है, कहां बैठना है? यहां, सिट here, sit here. कितने समय के लिए? थोड़े समय के लिए। लेकिन यहां पर in a while का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है ना। यहां पर प्रयोग किया जाएगा for a while, for a while, sit here for a while होगा यहां पर, in a while नहीं। थोड़े समय में खाना तैयार हो जाएगा। तो ये तो फ्रेज हो गया, सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट है खाना, भोजन, यानी कि the food, the food will be ready, the food will be ready. कितने समय में? थोड़ी देर में, in a while. Okay, next बढ़ते हैं और नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर टेन। थोड़ी देर में बारिश शुरू हो जाएगी, थोड़ी देर में बारिश शुरू हो जाएगी। तो बारिश शुरू होने के लिए हम यहां पर प्रयोग करेंगे इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट इट। क्या लिखेंगे? It will, it will शुरू होने के लिए स्टार्ट। इसके बाद क्या लिखेंगे? Raining, it will start raining. कितनी देर में? तो थोड़ी देर में, in a while. तो ये हो गए आज की क्लास में ten examples of in a while. तो आप लोगों को आज की क्लास कैसी लगी? In a while आपको समझ में आया या नहीं आया? यदि कोई भी डाउट हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग बता सकते हो। और नेक्स्ट क्लास किस टॉपिक पर लें ये भी आप लोग बताते रहा करो, क्योंकि जो भी मैं क्लासेस बनाता हूँ मोस्टली वो वही बनाता हूँ जो हमारे पास कमेंट के माध्यम से आती है। तो keep learning and keep watching. Thank you, thank for watching.